देखिए, ऐसा है, मैंने एक वैधानिक चेतावनी लिखी थी और उसमें लोगों को आगाह किया था कि ऐसी चर्चा है कि एक वीडियो क्लिपिंग चल रही है, अश्लील वीडियो क्लिपिंग, उसे ना देखें।
Myra Fashions, an exclusive range of designer collection. Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
ना प्रसारित करें। कोई पत्रकार, दो पत्रकार और एक राजनेता के पास वो वीडियो क्लिपिंग थी, ऐसा मुझे भी बताया गया। तो मैंने अपने अनुभव का, 40 साल की वकालत का लाभ उठाते हुए ये कहा कि भाई आप जो है इसका कोई लाभ, मतलब कोई भी आदमी किसी भी कानूनी शिकंजे में फंस जाएगा और आप न तो इसको देखें, ना प्रसारण करें, ना प्रचार करें। अब बात यह कि मैंने कभी भी दावा नहीं किया कि ये वीडियो क्लिपिंग मेरे पास है। मैंने कभी भी ये नहीं कहा कि उसमें किसी का नाम लिया हो कि सब फलां का है। मैंने वकालत करता हूँ, 40 साल से मुझे वकालत करते हो गए। एक आईएएस अधिकारी की शहर में और राजस्थान में चर्चा थी कि उसकी वीडियो क्लिपिंग जो है वो लोगों को दिखाई जा रही है। चर्चा थी तो मैंने इसलिए आगाह किया कि भाई इसको मत देखना। और मैंने किसी का उसमें जो मैंने ब्लॉक लिखा उसमें किसी का नाम नहीं लिया कि भाई ये फलाना अधिकारी था या फलाना अधिकारी नहीं था। मेरा कोई भी काम किसी भी अधिकारी के पास पेंडिंग नहीं है। जितने लोगों ने ये, ये जो कहा है कि मेरा काम, ना तो मैं उनसे मिला हूँ, ना मैं इनको राजकार्य में, जब मैं दफ्तर ही नहीं गया उसके, एसीएम के नहीं गया, मैं एसडीएम के नहीं गया, मैं किसी, मेरा सीधा सा उद्देश्य है कि ये मेरी आवाज़ को दबाने के लिए ये एक साजिश है, मेरी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को कुठाराघात करने की चेष्टा है। और जब ये निष्पक्ष अनुसंधान होगा तो सारी बातें सामने आ जाएंगी। एफआईआर में जो धाराएं लगाई गई हैं वो धाराएं मुझ पर लगती ही नहीं है, वो बनती ही नहीं है, क्योंकि वो धाराओं में कोई भी ऑफेंस हुआ ही नहीं है। दूसरा ये है कि मैंने भ्रष्टाचार के खिलाफ सदा आवाज़ उठाई है, सदा भ्रष्टाचार, चाहे वो ट्रक शहर में घुसते हों, चाहे ठेले वाले हों, चाहे अवैध पार्किंग हो, चाहे अवैध दूसरे निर्माण हो। जैसे इन्होंने पहले खुद ही सीज करते हैं, खुद ही ऊपर जयपुर चिट्ठियां लिख के छोड़ने की बातें करते हैं। जिस तरह के भ्रष्टाचार ये कर रहे हैं, चाहे वो राजनीतिक दल हो, चाहे विरोधी पार्टी हो, मैंने सदा भ्रष्टाचार को उजागर किया है। मैं एक विसिल ब्लोअर का काम करता रहा हूँ, तो मेरी आवाज़ को दबाने के लिए इन्होंने मुझ पर ही भ्रष्टाचार का आरोप लगाया। भ्रष्टाचार की अदालत अलग है, भ्रष्टाचार के थाने अलग हैं, वो ये थानों में जांच नहीं हो सकती। अगर भ्रष्टाचार की धारा उसमें लगी हुई है तो वो भ्रष्टाचार की जांच इन थानों में तो हो नहीं सकती। अब दूसरा ये है कि अगर मैंने कोई भ्रष्टाचार किया है तो भाई उसकी एसीबी कोर्ट में दर्ज कराओ रिपोर्ट, एसीबी थाने में दर्ज कराओ, यहाँ एसपी है एसीबी का, यहाँ एडिशनल एसपी है, यहाँ दो चौकियाँ, दो थाने, एसपी का ऑफिस है। तो ऐसी स्थिति में जब निष्पक्ष जांच होगी, और जब भी ये निष्पक्ष जांच होगी तो ये सारी चीज़ें खुल के सामने आ जाएंगी कि इसमें क्या हुआ है। अब दूसरी बात यह रही कि अगर आपको मैंने कोई मानहानि की है तो मानहानि का रिपोर्ट पुलिस में दर्ज नहीं होती। दफ़ा 500 में आप कोर्ट में मानहानि पे आते, मेरे पे मानहानि का मुकदमा करते, और अगर आपकी छवि धूमिल हुई है तो केस करते मानहानि का। पुलिस में जाकर के मुझ पर दबाव बनाने के लिए ये, ये षड्यंत्र रचा गया है। और इसमें जो भी रिपोर्ट दर्ज कराई गई है उसमें अपना नाम ही नहीं बता रहे, मैं फला हूँ, मैं फला हूँ। जब आपको इतना मतलब अपने नाम का ही आप उसको खोलना नहीं चाहते, अपना नाम ही नहीं बताना चाहते, तो आपकी प्रतिष्ठा को कहाँ आघात पहुँच गया? भाई आप ये तो कहते हैं मैं फलानी हूँ, मैं फलानी हूँ, मेरी प्रतिष्ठा को ये आघात पहुँचा, इसने मेरे लिए कहा है मैं फला हूँ, मैं फला दफ्तर में हूँ, तो आप कैसे छुप के ये पर्दे की बीवी बन के कैसे होगा काम? आप बताइए ना, सामने आइए, बताइए कि भाई क्या हुआ, मैंने किसका नाम लिया, मैंने मैंने कभी कोई ना तो वीडियो वायरल किया, ना मैंने वीडियो देखा, मैंने सिर्फ चर्चा पे आगाह किया है। और जब आपको ये नहीं लग रहा कि ये वीडियो आपके खिलाफ है तो आप पब्लिक को कैसे लगे? भाई आपके खिलाफ अगर वीडियो है तो आप कहिए कि साहब मेरा नाम इसमें आया, मेरा इसमें मुझे आघात पहुंचा। जब आप अपना नाम ही नहीं है आपका, आपको नहीं लग रहा है, तो फिर ये क्या है कि एक जैसे ट्रेड यूनियन मूवमेंट होता है ना कि भाई कर्मचारी संगठन बन के कि हम संगठन के माध्यम से आपको कोई भी अगर आपके भ्रष्टाचार उजागर करे तो आप उसके खिलाफ ऐसे पुलिस में दबाव बनाइए। मैं इस जांच को फेस करूंगा, केस को जो भी होगा देखूंगा।
जो आरोप लगे आप पे झूठे हैं।
बिल्कुल झूठे भाई, आरोप आरोप लगाना तो एफआईआर कोई भी जाएगा दर्ज होगी। एफआईआर जब एसपी के पास दर्ज होती है, आजकल राजस्थान गवर्नमेंट कह रही है दर्ज हो जाने से ही कोई मुकदमा हो गया क्या? भाई दर्ज हो जाने से जिन धाराओं में लगाई वो धारा बन ही नहीं सकती। वो जो मेरा ब्लॉक है, जो मैंने लिखा है, उस पर वो धारा लग ही नहीं सकती। मैंने कोई वीडियो वायरल नहीं किया, मैंने वीडियो कभी किसी को दिखाया नहीं। <coughs> मैंने तो ये कहा है कि ऐसी चर्चा है, एक वैधानिक चेतावनी है, मैं वरिष्ठ वकील हूँ, इस खाते से आप ये ना तो कभी वीडियो देखना, ना प्रचारित करना, ना प्रसारित करना। अब इसमें भी अगर किसी की मानहानि हो गई है तो मानहानि का दावा लाए, मानहानि का दावा लाए ना। वो कैसे आप अपना नाम भी नहीं बताना चाहते, अपना वो नहीं करना चाहते कि साहब हमारा बड़ा अपमान हो गया, तो कैसे हो गया अपमान?